नमस्कार, मैं हूं जैनिश मसीह और आपका स्वागत है Public Asia News में। वक्त है दिल्ली की बड़ी खबरों से आपको रूबरू कराने का। पहली खबर की ओर आपको लेकर चलते हैं। एमएसपी पर कानून बनाने सहित अन्य मांगों को लेकर आंदोलनकारी किसानों ने मंगलवार यानी आज 13 फरवरी के लिए दिल्ली चलो मार्च का ऐलान कर दिया है। दिल्ली यातायात पुलिस ने इसके मद्देनजर यात्रियों के लिए यातायात सलाह जारी की है। ट्रैफिक प्रतिबंधों के चलते दिल्ली एनसीआर में लोगों को जाम की स्थिति का सामना करना पड़ रहा है। कई रास्तों पर वाहन रेंग रेंग कर चलते नजर भी आ रहे हैं। डीएनडी मार्ग पर बैरिकेटिंग की वजह से जाम लगा हुआ है। कुंडली बॉर्डर पर एक एक लेन खुली है। जांच के बाद आवागमन किसानों के दिल्ली कूच के वजह से नोएडा में डायवर्जन रहेगा। अगली खबर की ओर बढ़ते हुए आपको बता दें, सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के अध्यक्ष आदिश अग्रवाल ने भारत के मुख्य न्यायाधीश यानी सीजेआई को एक पत्र लिखा है। उन्होंने दिल्ली में प्रवेश करने की कोशिश करने वाले किसानों के खिलाफ उपद्रव पैदा करने और नागरिकों के जीवन को परेशान करने का आरोप लगाते हुए संज्ञान लेते हुए कार्यवाही करने की भी मांग की है। उन्होंने सीजेआई से अदालतों को निर्देश जारी करने का भी अनुरोध किया है कि अदालतों के सामने वकीलों की गैर मौजूदगी के कारण कोई प्रतिकूल आदेश पारित न किया जाए। अगली खबर की ओर बढ़ते हुए आपको बता दें, दिल्ली जल बोर्ड डीजेबी के भूमिगत जलाशय और बूस्टर पंपिंग स्टेशन में वार्षिक साफ सफाई के चलते बुधवार और बृहस्पतिवार को दिल्ली के अलग अलग हिस्सों में पानी की आपूर्ति प्रभावित रहेगी। इसको देखते हुए विभाग ने लोगों से पानी का सही से इस्तेमाल करने की अपील की है। अगली खबर की ओर बढ़ते हुए आपको बता दें, जीटीबी अस्पताल में राजधानी के साथ साथ अन्य राज्यों के लोग भी अपने इलाज के लिए आते हैं। यहां हर दिन छह सात हजार की ओपीडी रहती है। अस्पताल में कमरा नंबर 1015 में सीटी स्कैन की जांच होती है। मरीजों की सुविधा के लिए खराब पड़ी मशीन को ठीक करा दिया गया है। अस्पताल में ही जांच की सुविधा मिलना मरीजों के लिए काफी लाभकारी होगा। अगली खबर की ओर बढ़ते हुए बता दें, उत्तर पश्चिमी दिल्ली के केशवपुरम इलाके में सोने और दूसरी कीमती धातुओं की तलाश में सीवर में उतरे दो लोगों की मौत की घटना ने लोगों को चौंका के रख दिया है। दोनों की मौत कथित तौर पर जहरीली गैस की वजह से हुई है। दिल्ली पुलिस ने भी इस खबर की पुष्टि की है। दिल्ली पुलिस के अनुसार यह घटना देश की राजधानी के लॉरेंस रोड की है। ऐसी ही तमाम खबरों के लिए देखते रहें Public Asia News. धन्यवाद।